तो यहाँ पर इक्वेशन दिए y is equals to A sine omega t minus k x, इससे अपन कंपेयर करेंगे। गिवन इक्वेशन क्या है? गिवन इक्वेशन ये y is equals to point zero zero five sine eighty x minus three t, ये इक्वेशन है आपकी। अब आप इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर करो, दोनों को कंपेयर करो, एक ही क्या वैल्यू आ रही है बताओ। उसने पूछा है, हाँ, तरंग का आयाम पूछा है, आयाम मतलब ए, तो ए की वैल्यू आ गई कंपेयर करके zero point zero zero five, ये ए आ गया।
Sir zero point zero zero five.
तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य मतलब वेवलेंथ होती है, आवर्तकाल, टाइम पीरियड, ये सब पूछा है। अब ओमेगा की वैल्यू बताओ कंपेयर करके क्या होगी। <clears throat> Omega की वैल्यू
ओमेगा की एट्टी।
बस इसमें क्या है, ऊपर omega t minus k x दिया है और इसमें eighty x minus three t दिया, थ्री टी दिया है, ठीक है। तो इसको
सॉरी सर थ्री होगा, थ्री होगा, थ्री होगा, माइनस के थ्री।
हाँ टी के साथ में, टी के साथ में जो है वो ओमेगा है, तो ओमेगा को आप एक तरह से कह सकते हो माइनस थ्री। और के की वैल्यू क्या है,
Eighty sir, eighty.
A T, तो के किसके बराबर होता है, टू पाई बाय लैम्डा, और ओमेगा किसके बराबर होता है, two pi by capital T.
Two pi T.
तो यहाँ से टी आ जाएगा इस इक्वेशन से, टी की वैल्यू आ जाएगी। ये वाली जो इक्वेशन है ये टी की वैल्यू दे देगी आपको, और ये वाली जो इक्वेशन है वो लैम्डा की वैल्यू दे देगी आपको। तो आपका लैम्डा भी आ जाएगा, तरंग दैर्ध्य भी आ जाएगा, और आवर्तकाल मतलब टाइम पीरियड भी आ जाएगा। यहाँ तक समझ में आया?
यस सर आ गया।
आवृत्ति पूछी है तो आवृत्ति के लिए ओमेगा को किसके बराबर कर दो, टू पाई एफ के, तो ये एफ भी आ जाएगा, आवृत्ति भी आ जाएगी, ठीक है ना। क्या होगा एफ की Value, three upon two pi, तो ये एफ की वैल्यू भी आ गई।
Yes sir.
कोई डाउट इसमें?
No sir.
अब इसके आगे पूछा है दूरी x equal to thirty centimetre तथा समय t equal to twenty seven, twenty second पर तरंग का विस्थापन भी परिकलित कीजिए। अब y इक्वल टू आपको दे रखा है point zero zero five sine और x की जगह दे रखा है थर्टी सेंटीमीटर, तो अपन थर्टी रख देते हैं। Eighty into, eighty into x की जगह क्या दे रखा है, थर्टी सेंटीमीटर, तो यहाँ पर थर्टी रख दिया और मीटर में कर लेते हैं थर्टी अपॉन हंड्रेड, और माइनस थ्री इंटू टाइम कितना दे रखा है देखो बताओ
सर इसमें टाइम
कितना, ये बोला ना x equal to thirty और t equal to twenty ये दे तो रखा है।
Hello sir.
ये दिया हुआ नहीं है नीचे?
Yes sir.
हाँ तो x equal to x की वैल्यू यहाँ पर थर्टी रख दो, ये x की वैल्यू रख दो यहाँ पर, और ये टाइम की वैल्यू यहाँ से यहाँ रख दो। और पूछा क्या आपसे? Y पूछा है तो y को इसको सॉल्व कर लो, इस इस पोजीशन पे ये साइन करके, इस सॉल्व करके y की वैल्यू आ जाएगी। आया समझ में?
यस सर आ गया।
कोई डाउट?
No sir.
क्वेश्चन समझ में आया ये वाला?
यस सर आ गया।
देखो ये y की वैल्यू यहाँ पर एटी इंटू थ्री और थ्री इंटू ट्वेंटी कर दिया है ना, वही करा है जो अपन ने देखा था, y की वैल्यू निकालना है, इसको सॉल्व करना पड़ेगा। अगर ये साइन की वैल्यू सॉल्व नहीं हो रही है तो इसको एज इट इज छोड़ दो, ठीक है। साइन 1.699, अब इसकी वैल्यू तो पता नहीं अपने को 1.69 साइन क्या होता है, तो इसको यहीं तक आप छोड़ दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, ठीक है।